मिशेल जॉन्सन को भयानक चोट लग गई, इंस्टेग्राम पर चित्र अप्लोड करें मिशेल जॉन्सन कॉलकाटा नाइट राइडास के साथ इंडियन प्रीमिय लीग में वापिस आ गए हैं आस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंबाज मिशेल जॉन्सन को अंतराश्ट्रिय क्रिकेट से संग्यास लेने के बाद जब वें इंडियन प्रीमिय लीग आईपी एल फ्रेंचाइजी कॉलकाटा नाइट राइडास के के आर ने नकद समरित लीग कि आगामी 11 वी सीजन के लिए खरीदा था तो फिर से वापिस आया जबकि पूर्व तेज गेंबाज ने अपने तेज गती से कई बले बाजों को घायल कर दिया जबकि 36 वार्षियर एक जिम व्यायाम के दोरान खुद को घायल कर दिया डेलीमेल.co.uk में रिपोर्टों के अनुसार जॉनसन को एक थोड़ी अब बार के साथ संखर्ष के बाद भाईया वेह चोट का सामना करना पड़ा जॉनसन को अपने खुपड़ी में बार के साथ तकराने के बाद 16 टांटे की आवशक्ता होती है जिसमें उसे एक अप्रिय कर्टेज गेन बास हाला की एक इंस्ट्रिग्राम पोस्ट में कहा था कि वह ठीक था जॉनसन ने अपने इंस्ट्राग्राम खाते पर चोटों की एक बहुत सारी तस्वीरे अप्लोड की तस्वीरे केप्शन की गई यदि आपको रक्त और कटोपी पसंद नहीं है तो इन तस्वीरों के बारे में मत देखो मैंने कभी भी खुद के लिए कुछ भी अच्छा नहीं किया है लेकिन मैं ठीक हूँ तु हो टुक्स एक स्प्लिनन हाश्टाग डॉन्ट फाइच जिन प्लस तिल डॉन्ट नो हाव इस पॉसबल हैश 18.3 ग्रहेश कंजा जगह IPL 2018 मेगा नेलमी के दोरान के कैयार ने बाए हाथ के गेन बाज को 2 करोड रुपे के आधार मूल्य के लिए खरीदा था वह पहले मुंबई इंजियन से मैं के लिए चित्रित थे उन्होंने आस्ट्रेलिया के लिए 73 टेस्ट खेले हैं और उनके नाम पर 313 विकेट लिए हैं उन्होंने टेस्ट में 12 पांच विकेट और 30 दस विकेट भी बनाए हैं एक सो तिर्पन एक दिवसीय माचों में वह उस्ट्रेलिया के लिए खेले। उन्होंने अपने नाम पर दो सो उन्तालीस विकेट लिए और पांच-पांच विकेट लिए। 2007 में श्री लंका के खिलाव उस्ट्रेलिया में अपना पहला टेस्ट माच खेल चुके जॉन्सन ने 2015 में न्यूजीलिंड के खिलाव अपना अंतिम टेस्ट माच खिला। टेस गेन बाज जो बिग बैश लीग 2018 में पैर्थ स्कॉकस के लिए खेले थे। नए साथ माचों में स फेक विकेट हासल किया जो उन्होंने खेली।